रिवीजन टेस्ट पेपर और इस बार OLD SYLLABUS का, पिछले बार तो मैंने न्यू सिलेबस का डाला था, तो अब क्या करेंगे हम लोग, RTP revision test paper, revision test paper RTP किस अटेम्प्ट के लिए, मई 2020। और सिलेबस कौन सा सर जी, सिलेबस ले लेते हैं OLD SYLLABUS, OLD SYLLABUS sir. आ, ये जो है OLD SYLLABUS में जो आरटीपी आया है और न्यू सिलेबस में जो आरटीपी है, काफ़ी कुछ क्वेश्चन सेम है, पर OLD SYLLABUS में कुछ चैप्टर्स एक्स्ट्रा भी है, जैसे कैपिटल बजटिंग है और लीजिंग वगैरह के क्वेश्चंस हैं। जिन लोगों का OLD SYLLABUS है उन लोगों के लिए मेरी सलाह कि वो न्यू सिलेबस का भी आरटीपी देखेंगे और OLD SYLLABUS का भी आरटीपी, और जो जिन लोगों का न्यू सिलेबस है वो भी दोनों आरटीपी देखेंगे, जो चैप्टर काम के नहीं है उसको इग्नोर करते हुए चले जाना। पर मेरी फिर से सलाह, आपको दोनों ही आरटीपी देख लेना चाहिए। तो सर स्टार्ट करें? यस, टाइम खराब करने का मतलब ही नहीं है, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं आरटीपी क्वेश्चन नंबर 1 से। क्या है क्वेश्चन नंबर 1, जरा देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है स्पेशली हिलर मॉडल से उठाया गया है। आ, मेरा कैपिटल बजटिंग का ना, कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन है। मेरी कैपिटल बजटिंग की कंप्लीट क्लासेस अपलोड है यूट्यूब में, तो जिन लोगों को कैपिटल बजटिंग रिवीजन करना, रिवीजन तो नहीं रेगुलर क्लास करना है, तो वो चाहो तो वो क्लासेस देख सकता है। तो ये क्वेश्चन हिलर मॉडल से है। क्या था क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर 1 लिखा था Skylark Airways is planning to acquire a light commercial aircraft for flying classes client. कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट है? 50 lakh. The expected cash flow after tax, expected cash flow दे रखा है आफ्टर टैक्स, मतलब सी एफ ए टी बोल दो। Yes sir, C F A T, cash flow after tax. First year, second year, third year. First year का सी एफ ए टी दिया हुआ है और फर्स्ट ईयर की प्रोबेबिलिटी दिया है, सेकेंड ईयर भी इसी तरह से सी एफ ए टी दिया है और थर्ड ईयर भी C F A T. Decision tree नहीं है, डिसीजन ट्री में फर्स्ट ईयर का सेकेंड ईयर का कैश फ्लो किस पे डिपेंड करता था? फर्स्ट ईयर में। यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, बोले पहले साल इतना आएगा, दूसरे साल सी एफ ए टी इतना आएगा, तीसरे साल सी एफ ए टी इतना आएगा, इंडिपेंडेंट। ठीक है, लिखा the company wishes to take into consideration all possible risk factor relating to airline operation. The company wants to know, क्या जानना चाहती है? Expected NPV. Sir expected NPV निकाला जा सकता है कि यस।
सीएफएटी दिया हुआ है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स दिया है, तो इससे तो हम एनपीवी निकाल ही सकते हैं। Yes, of this venture assuming independent independent तो है ही, और discounting rate risk free rate दिया है सिक्स परसेंट, तो कुछ नहीं बोला तो हमको सिक्स, सिक्स परसेंट से डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा। Possible deviation in the expected value, this is Hiller model. Possible deviation in the expected value बोला तो हमको काम करना पड़ेगा। और बोल रहा है standard deviation of the present value distribution and capital budgeting, इस ये किस तरह से हेल्प करता है ये आपको समझाना है। तो ये थोड़ा सा थियोरेटिकल पॉइंट है। फर्स्ट एंड सेकंड की बात कर लेते हैं। सबसे पहले एक्सपेक्टेड एनपीवी, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी कैसे निकलेगा? फर्स्ट ईयर का सीएफएटी दिया है, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये फर्स्ट ईयर का सीएफएटी आ जाएगा, इसमें मुझे समझाना नहीं। सेकेंड ईयर का सीएफएटी दिया, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो सेकेंड ईयर का सीएफएटी और ये थर्ड ईयर का सीएफएटी। फर्स्ट ईयर का फैक्टर, सेकंड ईयर का फैक्टर, थर्ड ईयर का फैक्टर निकालेंगे, छह परसेंट रेट है तो प्रेजेंट वैल्यू निकल जाएगा। This is present value of cash inflow. और आउटफ्लो है पचास लाख, वो माइनस किया तो एनपीवी आ गया पॉजिटिव। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, पहले पॉइंट में किसी भी सिचुएशन में प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके सर, अब एक्सपेक्टेड एनपीवी ये तो निकल गया, possible deviation in the expected value, expected value का मतलब सर क्या है? NPV, NPV net value, expected value का मतलब मैं एनपीवी मान के चल रहा हूं, उसमें डेविएशन निकालना। अब एक बात बताओ बेटे, सोच के बताना, आराम से सोचते हैं। ये क्या है सर? ये है कैश फ्लो, बिल्कुल सही। अगर ये सीएफएटी है तो ये एक्सपेक्टेड है, जिसको आप एक्स बार बोलते हैं, एक्स बार, ये क्या है? एक्स। तो क्या आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हो फर्स्ट ईयर का जो वैल्यू है वो कैश, जो कैश इनफ्लो है उसमें क्या आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हैं? यस। तो फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर के सीएफएटी में हम क्या निकालेंगे? Standard deviation. ऐसे सेकेंड ईयर के सीएफएटी में क्या निकालेंगे? स्टैंडर्ड डेविएशन। और थर्ड ईयर के सीएफएटी में क्या निकालेंगे? Standard deviation. और स्टैंडर्ड डेविएशन हमको निकालना आता है? यस सर, वो आता है। अब सुनो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या वाला, this is x minus x bar, x minus x bar, बस और कुछ नहीं करना है। एक्स माइनस एक्स बार किया तो एक्स माइनस एक्स बार जैसे ही किया हम लोगों ने, तो एक्स माइनस एक्स बार किया तो ये आ गया। एक्स बार कितना आया फर्स्ट ईयर का? 27। और उसको फिर हमने क्या कर दिया? स्क्वायर, ये तो हमको पता पोर्टफोलियो में, और उसको मल्टीप्लाई किससे कर दिया? प्रोबेबिलिटी।
ओके सर, तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करने के बाद ये वैल्यू आ गई, ये आ गया वेरिएंस। कब का वेरिएंस आ गया? ये फर्स्ट ईयर का वेरिएंस आ गया, ठीक है जी। इसी तरह से सेकंड ईयर और वेरिएंस को स्क्वायर रूट किया तो ये क्या आ गया? स्टैंडर्ड डेविएशन। इसी तरह से हमने कब का किया, इसी तरह से सेकंड, सेकंड ईयर का कितना आया था? सेकंड ईयर का आया है 29.3। तो फिर वही हमने लोगों ने काम किया सेकंड ईयर में भी, 15 माइनस इस तरह से ये किया, फिर x माइनस एक्स बार, ये सेकंड ईयर का आपका आ गया वेरिएंस, और फिर क्या आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन। इसी तरह से कब का किया होगा, इसी तरह से हमने थर्ड ईयर का भी किया। अगर थर्ड ईयर की बात करो तो ये आ गया आपका स्टैंडर्ड डेविएशन। क्या हमको फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन पता है? यस। क्या हमको सेकंड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन पता है? यस। क्या हमको वैल्यू में थर्ड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन पता है? यस। अब सवाल ये है कि सर ये क्या चक्कर है, इंपॉर्टेंट, ये कैसा है सर? एक ये समझ में भी आता है, चलो ठीक है, ये फर्स्ट ईयर का, ये सेकंड ईयर का, ये थर्ड ईयर का, याद करो सर ये फॉर्मूला क्या बोलता है। अगर मैं कहूं कि आपको इसके लिए मेरी क्लासेस देखनी पड़ेगी तो यस बिल्कुल सही बोल रहा हूं, क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट समझा नहीं सकता दो मिनट में कैसे कॉन्सेप्ट समझा। लेकिन सर ये है क्या बेटे, याद करो, सपोज तीन स्टॉक होते थे, तीन स्टॉक, पोर्टफोलियो याद है थोड़ा सा, पोर्टफोलियो में तीन स्टॉक होते थे, दो स्टॉक होते थे ए और बी, और पोर्टफोलियो का डेविएशन बोलता था तो हम क्या करते थे, A square into weight of A square, B square into weight of B square, ऐसा कुछ करते थे। हाँ सर, हम ऐसा कुछ करते थे, standard deviation of A square into weight of A square, वही वाले उसी से ये डेरिवेशन बना है, ठीक, उसी से डिराइव हुआ है। और आपको और डिटेल में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक जरूर दूंगा कैपिटल बजटिंग का, ठीक है। पर सर ये है क्या चीज, ये स्क्वायर यहाँ फोर ये सिक्स कैसे हुआ? बेटे सुनो मेरी बात ठीक से, क्या फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन हमको पता है? यस, यहाँ फोकस करना, ये फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन है, ये सेकंड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन है और ये थर्ड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन। अब ध्यान से समझना, एक्चुअल में क्या है, मुझे क्या करना है, मुझे वेरिएंस निकालना। अगर देखो ध्यान से, एक्चुअली फॉर्मूला क्या है, standard deviation about expected value का फॉर्मूला ऐसा है। पहले साल का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, नाइन पॉइंट नहीं वो है सेहत nine point two four one, agree. पर हमें तो यहाँ वेरिएंस लेना है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, अच्छा ये कब का है, फर्स्ट ईयर का, तो डिवाइडेड बाय 1.06 और यहाँ पावर 1 है, और इन सब का क्या करना होता है, स्क्वायर, प्लस दूसरे साल का कितना है, 9.930 डिवाइडेड बाय 1.06 और इसका क्या करना होता है, स्क्वायर। ऐसे थर्ड ईयर का देख लो कितना है, वन नाइन, ये तो स्क्वायर करना है, करना है, करना है सर, इसकी क्या जरूरत है। अच्छा, डिवाइडेड बाय क्या होगा, 1.0, थर्ड ईयर का फैक्टर, और इसका भी क्या करना होता है, स्क्वायर, और फिर क्या करोगे, स्क्वायर रूट। तो इसकी वजह से मालूम है क्या हो रहा है, इसकी वजह से अगर इसको स्क्वायर करते हो तो यही आ जाएगा आपका कितना, 85.4, और बस यहाँ 1.06 है तो ये क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। स्क्वायर की वजह, क्योंकि इसमें स्क्वायर होगा, इसको तो हटा दिया, इसको स्क्वायर कर दिया। इसी तरह से जब इसको स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, 98.61, और अब सोचो यहाँ पावर 2 है तो अब क्या हो जाएगा, 1.06, पावर क्या हो जाएगा ऑटोमेटिक 4, और यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा बेटे 74.29 और 1.06। अब यहाँ 3 है इंटू 2 तो यहाँ कितना हो जाएगा 6। इट मीन्स ये जो है ना 246 लिखा हुआ है, ये एक्चुअल में क्यों आ गया, क्योंकि ये 2 से मल्टीप्लाई हो रहा है, क्योंकि ये तो ऑलरेडी स्क्वायर में ही दिया हुआ है, ये ऑलरेडी स्क्वायर है। एक्चुअल में फॉर्मूला ये है। फॉर्मूला क्या कहता है, ये कब का स्टैंडर्ड डेविएशन है, फर्स्ट ईयर का, ये कब का, सेकंड ईयर का, ये कब का, थर्ड ईयर का, तो पोर्टफोलियो का तीनों साल मिलाकर स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आ रहा है और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आ रहा है ये हम यहाँ देख लेते हैं। और वो कितना आया, वो आया 14.3696। सर ये काम कब कर रहा, जब भी बोलेगा ना possible deviation in expected value, तो आपको हिलर मॉडल यूज करना पड़ेगा। बाकी हिलर मॉडल क्या है, क्या है, क्या चीज कहना चाहता है, ये तो आपको पूरा की पूरा लेक्चर्स देखना पड़ेगा। सर मैं तो बस क्वेश्चन जो दिया है कॉन्सेप्ट डिस्कस नहीं कर रहा हूं, मैं ये बताने की कोशिश करूंगा किस तरह से कैलकुलेशन हुआ है, ठीक है। ओके सर, अब पॉइंट नंबर 3 जो था वो थियोरेटिकल था। ये पॉइंट नंबर 3 पूछा, पूछ रहा था कि बताइए स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन आपकी किस तरह से हेल्प करेगा। तो सिंपल सी बात है, उसमें ये लिखा है सपोज दो प्रोजेक्ट है एक्स और वाई, इसका एनपीवी आ रहा है मान लो 200 लाख और इसका भी एनपीवी आ रहा है 200 लाख, तो कौन सा प्रोजेक्ट करोगे, कौन सा प्रोजेक्ट करोगे? तो भाई कैसे बता पाओगे दोनों का एनपीवी 200 200 लाख, फिर आपको कहीं ना कहीं डेविएशन देखना पड़ेगा और जिसका डेविएशन कम है उसको एक्सेप्ट करोगे स्टैंडर्ड डेविएशन। सर अगर किसी का एनपीवी ज्यादा है, किसी का डेविएशन ज्यादा, फिर क्या करोगे? फिर कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन को यूज करोगे, सीवी, पोर्टफोलियो में पढ़ा होगा सीवी, क्या formula standard deviation by X bar, उसके थ्रू हम काम कर लेंगे। बहुत, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में नहीं जाऊंगा, बस मुझे ना वो एक चीज़ समझानी थी वो मैं आपको समझा दिया। ये था क्वेश्चन नंबर 1। अब आगे चल रहे हैं सर, और आगे आगे हम क्वेश्चन नंबर 2 जो कि लीजिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है।
अब देखते हैं कि लीजिंग के क्वेश्चन में ऐसा क्या खास बात है। लिखा Agrani limited is in the business of manufacturing bearings. ठीक है, आगे लिखा हुआ है some more product lines are being plan to be added to the existing system. ठीक है, कहानी किससे है, काम की चीज क्या है? काम की चीज है कि जो मशीन है वो लगेगी, या तो आप उसको किस पे ले सकते हो, लीज पर, या तो आप क्या कर सकते हो, उसको खरीद सकते हो। ठीक है जी, मशीन कितने की है? बोले मशीन आ रही है 40 लाख की। ठीक है, लाइफ कितने साल है? लाइफ है 5 साल, और सैल्वेज वैल्यू कितना है? सैल्वेज वैल्यू है 8 लाख। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बोले full purchase value of machine can be, ओहो आप खरीदोगे तो पैसे आपके पास नहीं है, आपको लोन लेना पड़ेगा। कितने परसेंट के हिसाब से? 20% के हिसाब से लोन लेना पड़ेगा और इक्वल इंस्टॉलमेंट में आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है सर, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे अल्टरनेटिव मशीन जो है वो 5 साल के लीज पे ले लीजिए। लीज रेंट कितना देना पड़ेगा? 12 लाख रुपए पर एनम। और कैसे लीज रेंट है? Year end. The company follow the W D V method, depreciation का 25%, टैक्स का रेट कितना है 35% और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है 16%। Point number 1, advise the company option, which option is lease और बोरो। क्या करे, लीज पर ले या फिर पैसा उधार ले और खरीद ले मशीन को। <coughs> सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है सर डिस्काउंटिंग रेट क्या यूज करें, क्या केडी यूज करना चाहिए या फिर जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है वो यूज करना चाहिए। अब जब आपका प्रैक्टिस मैनुअल अच्छे से खोल के देखोगे, उन्होंने एक बात लिखी हुई है प्रैक्टिस मैनुअल नहीं स्टडी मैट की, सुनना ध्यान से, कि साफ साफ लिखा हुआ है, सुनना ध्यान से बेटे मेरी बात, साफ साफ लिखा होगा कि जो आप लीजिंग का काम कर रहे हो उसके लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल 16% है तो 16%, पर साफ साफ नहीं लिखा है। ये नहीं लिखा है कि कंपनी जो लीजिंग का बिजनेस कर रही है, लीज पर जो लेना चाहती है उसके लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल 16% ऐसा नहीं लिखा, सिर्फ लिख दिया कॉस्ट ऑफ कैपिटल 16%। तो बोले फिर कोशिश करना आप केडी यूज करना, केडी चेक करो क्या कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया हुआ है। हाँ सर दिया तो है 16%, तो क्या डिस्काउंटिंग रेट 16% लेना है? बेटे एक बात और चेक करो, फिर ये चेक करो क्या कहीं ये साफ-साफ दिख रहा है कि लीजिंग के लिए जो काम है उसके लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल 16% नहीं दिख रहा है। इंस्टीट्यूट का ये कहना है। अगर सर आप होते तो बेटे मेरे पास दोनों ही अल्टरनेटिव है, क्योंकि यहां मुझे क्लियर कट नहीं दिख रहा कि लीजिंग के लिए 16% डिस्काउंट, डिस्काउंटिंग रेट लेना है तो मैं नहीं लूंगा। सीधा क्या यूज करूंगा मैं, केडी यूज करूंगा, केडी कॉस्ट ऑफ डेट। और केडी कैसे निकाला जाता है मालूम? आई वन माइनस टैक्स। तो आई का मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट चेक करो, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, कितना परसेंट, 20%।
और टैक्स का रेट कितना है? टैक्स का रेट है 35%। कहाँ लिखा हुआ है 35%? चेक कर लेते हैं। 35% ये वाला लिखा हुआ है, 1 माइनस जीरो पॉइंट थ्री फाइव, तो ये आ जाएगा 13%। तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल मुझे 13% यूज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या ऑप्शन था, या तो लीज पे ले या तो लोन। कितने साल तक लीज देना है हमको? 12 लाख रुपए। अच्छा, आफ्टर टैक्स कर लेते, 1 माइनस टैक्स कर लेते, क्योंकि लीज, लीज रेंट पे टैक्स सेविंग होगा। 7,80,000 का लीज रेंट है, डिस्काउंटिंग रेट है 13%, उसका फैक्टर ले लिया तो ये आ गया प्रेजेंट वैल्यू। इसमें कोई दिक्कत नहीं होना है। नहीं सर, आगे चलते हैं। अब अगर मैं लोन पर ले लेता हूं, सुनना ध्यान से, अगर मैं फाइनेंस करवाता हूं तो क्या क्या होगा? सर मुझे इंस्टॉलमेंट देना पड़ेगा। यस, इंस्टॉलमेंट देना पड़ेगा। पर मैं अगर लोन से लोन लेकर खरीदता हूं तो मेरे कुछ फायदे भी है, डेप्रिसिएशन में लगा सकता हूं तो उस पर टैक्स सेविंग होगा। और किस में फायदा है सर? डेप्रिसिएशन पे होगा। अच्छा, इंस्टॉलमेंट में जो इंटरेस्ट जाएगा ना उस पर भी तो टैक्स सेविंग होगा। यस, तो कुछ प्रॉफिट है कुछ लॉस भी है। क्या क्या प्रॉफिट है, क्या क्या जाने वाला है पैसा, इंस्टॉलमेंट जाने वाला है, क्या क्या बचेगा, टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन बचेगा, टैक्स सेविंग ऑन इंटरेस्ट बचेगा, और सैल्वेज वैल्यू भी तो देखना पड़ेगा। यस, चेक करते हैं। तो सबसे पहले इंस्टॉलमेंट कितना आएगा, तो इंस्टॉलमेंट कितने रुपए का लोन होगा, 40 लाख। फैक्टर 5 साल का 20% के हिसाब से, तो इंस्टॉलमेंट कितना आ गया, थर्टीन लाख थर्टी से। सर ये कैसे आता है इंस्टॉलमेंट, कुछ लॉजिक समझाओगे क्या? क्या ये चैप्टर भी मेरा चैनल में डला हुआ है? यस, तो प्लीज आप वो देख लोगे। इतना इंस्टॉलमेंट आ गया thirteen lakh thirty seven three forty five. तो अब क्या क्या देखना पड़ेगा, मैंने कहा जाएगा क्या, इंस्टॉलमेंट, सेविंग किस चीज की होगी, टैक्स सेविंग और इंटरेस्ट, टैक्स सेविंग और डेप्रिसिएशन, तो ये नेट हम निकाल लेंगे। तो इंस्टॉलमेंट तो सब 5 साल का हमको पता ही है, ये निकाल चुके हैं। अब हमको ये देखना पड़ेगा ये कैसे आया और ये कैसे आया, ठीक है। ओके सर, अब सुनो, तो सबसे पहली बात किसकी कर ले, इंटरेस्ट की। हाँ जी सर, अब देखो ध्यान से, कितने का लोन था सर, 40 लाख। 40 लाख का लोन, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 20%, 20% रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो पहले साल इतना इंस्टॉलमेंट है, पर इस इंस्टॉलमेंट में 40 लाख का 20% कितना होता है, 8 लाख। कि जो इंस्टॉलमेंट जा रहा है उसमें से 8 लाख तो सर इंटरेस्ट का जा रहा है, तो जो आप पैसे दे रहे हो उसमें प्रिंसिपल कितना पेमेंट, thirteen lakh thirty seven three forty five minus 8 lakh, तो इतना ही आपका प्रिंसिपल का पेमेंट गया।
तो नेक्स्ट ईयर बैलेंस कितना बचेगा? इतना बैलेंस बचेगा। सर अगली बार इस पे इंटरेस्ट लगेगा। सर ये कहाँ से आया? 40 लाख में से इतना तो आपने पैसे वापस कर दिए, तो इतना पैसा बचेगा, मतलब 40 लाख minus five thirty seven three forty five, तो इतना पैसा बचा। और अब जो इंटरेस्ट लगेगा वो इस पे लगेगा, इस पर। तो देखते हैं इंटू ट्वेंटी परसेंट किया तो ये आ गया six nine two five three one. फिर वही काम करोगे, जो इंस्टॉलमेंट जा रहा है उसमें आपने प्रिंसिपल का तो इतना पेमेंट किया, प्रिंसिपल कैसे निकला ये, इसमें से ये माइनस कर दिया तो ये आ गया। अब लोन कितने का बचेगा निकाल लो, इतना था इसमें से इतना पेमेंट कर दिया तो ये बैलेंस आ जाएगा। इस तरह से ये <clears throat> काम होते जाएगा। और लास्ट में क्या करना, लास्ट वाली इंस्टॉलमेंट याद रखना, लास्ट में क्या करना, यहाँ जो बैलेंस आएगा ना उसको यहाँ लिख दोगे और ये वाला यहाँ आ गया, इन दोनों के बीच का डिफरेंस आप यहाँ लिख दोगे, बात खत्म हो जाएगी। तो बेसिकली मैं क्या बताना चाहता हूँ, इंटरेस्ट, ये आया इंटरेस्ट, पर हमें इंटरेस्ट से मतलब नहीं है, हमें टैक्स सेविंग से मतलब है। तो अब हम ये देखेंगे टैक्स सेविंग कितने का हो रहा है इसमें, जरा देखते हैं बेटे। ये देखो 8 लाख, तो 8 लाख पे टैक्स सेविंग कितना, 35%। तो हम ऐसे कर सकते हैं, 35% को 0.35 पहले कर लेते हैं, तो 0.35 इंटू 8 लाख, तो कितना आ गया, 2,80,000। ये है आपका 2,80,000। ठीक इसी तरह से सर फिर कितना है, चेक करते फिर कितना है हमारा, फिर है six nine two, six nine two five three one equal to करोगे two four two three eight five, तो फिर ये आ गया होगा आपका three four two three four eight three eight six, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह से आप लोग क्या निकालोगे, tax savings on interest. Okay sir, यहां तक तो बात समझ में आई। ये आ गया हमारा टैक्स सेविंग्स ऑन इंटरेस्ट। अब बात करते हैं टैक्स सेविंग्स ऑन डेप्रिसिएशन पे, बिल्कुल ध्यान से समझना मेरी बात को। ये हमें क्या इंस्टॉलमेंट समझ में आ गया, यस, ये हमारा फायदा, ये पैसा जाएगा, ये फायदा। अब ये sir tax saving on depreciation कैसे निकलेगा, ऐसे करते हैं बिल्कुल ध्यान से, हालांकि कैलकुलेशन है पर मेरी बात सिर्फ कैलकुलेटर का यूज कर रहा हूँ। कितने की मशीन है, 40 लाख, 40 लाख इंटू कितना परसेंट है रेट ऑफ डेप्रिसिएशन चेक करो, 25% इंटू 25%, तो कितना आ गया डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन आया सर 10 लाख इंटू इस पे टैक्स सेविंग 35%, तो आ गया 3,50,000।
क्या ये बात समझ में आ रही? तीन लाख पचास हजार कैसे किया? चालीस लाख इंटू ट्वेंटी फाइव परसेंट इंटू कितना? थर्टी फाइव परसेंट, तीन लाख पचास। अब मैं क्या करूंगा? माइनस, हर साल डेप्रिसिएशन 25% लगते जाएगा, मतलब वैल्यू 25%, डब्ल्यूडीवी मेथड है तो हर साल क्या डेप्रिसिएशन कम होते जाएगा? यस। और कितने रुपए से कम होगा? 25% से कम होगा। तो मैं क्या करूंगा, तीन लाख पचास हजार माइनस कर दिया 25%, two sixty two five hundred minus twenty five percent, one ninety six eight seven five minus twenty five percent ये आ गया, और फिर माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट ये आ गया। ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है? नहीं सर। अब हमको दोनों चीज़ मिल गई है, ये पैसा जाएगा, ये पैसा बचेगा, ये पैसा बचेगा, तो इसमें से ये दोनों चीज़ें माइनस कर देंगे तो नेट कैश आउटफ्लो आ जाएगा आपका। थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग करना, डिस्काउंटिंग करोगे तो ये आ गया present value of cash outflow. बस एक चीज़ और बची हुई है सर, क्या बची हुई है? लास्ट में मशीन कितने की बिकेगी। अब ध्यान दोगे बेटे, और जो लास्ट में मशीन बिकेगी वो भी तो आपको कंसीडर करना पड़ेगा, this is salvage value. तो आप समझना सर कितने की बिकेगी, तो यहां लिख रहा हूं मैं सेल्स कंसिडरेशन, लिखा है सैल्वेज वैल्यू कितना, आठ लाख। पर मशीन के बेचने से कैपिटल गेन भी तो होगा या कैपिटल लॉस होगा। यस, तो देखते हैं मशीन बेच कितने के रहे हो, आठ लाख, और मशीन का बुक वैल्यू कितना है, बुक वैल्यू कैसे निकाले, नीचे निकाल कर दिया है, मैं यही कैलकुलेटर में सिखा देता हूँ। चालीस लाख माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट एक साल, माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट दो साल, माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट तीन साल, माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट चार साल, माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट पाँच साल। तो ये आ गया मशीन की बुक वैल्यू कितना, nine four nine two one nine, और इसका कितना percent, thirty five percent tax savings. तो ये आ गया five two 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 six. तो देखा जाए तो टोटल टर्मिनल वैल्यू कितना आया सैल्वेज, eight five two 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 six. ठीक है, तो इनकी बात करूं, मैं सीधा निकाल रहा हूं, मैं कह रहा हूं eight five two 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 six और इसको फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देता हूं point five four three, eight five two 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 six into point five four three. तो फाइनल आंसर यही आएगा। मैंने इसने अलग अलग किया, मैंने एक साथ कर लिया। ठीक है, तो सर इतना पैसा जा रहा है, यस, अगर इतना पैसा जा रहा है तो पैसा बच भी तो रहा है हमारा, यस, कितना पैसा बच रहा है देख लेते हैं।
ये पैसा जाएगा, ये बचेगा, तो final present value of cash outflow ये आ रहा है। ये किसके अंडर में आ रहा है? अगर मैं आपसे बोलूं तो ये किसमें आ रहा है? ये आ रहा मेरे लोन ऑप्शन में, अगर मैं खरीदता हूं तो। और पहला वाला किसके अंदर में आ रहा था और ये किसमें आ रहा था? ये आ रहा था मेरे लीज में। बताओ कौन सा अच्छा है, ये अच्छा है या ये अच्छा है? सर जिसमें पैसा कम जाएगा। पैसा किसमें कम जा रहा है? सर लोन ऑप्शन। तो कौन सा option better? Present value of cash outflow lease option is greater than borrow, hence borrow option is recommended. यहां तक क्वेश्चन हो गया। कौन सा वाला पॉइंट किया हमने? हमने फर्स्ट वाला पॉइंट सॉल्व कर लिया। अब बात किसकी कर लेते? अब बात करते सेकंड पॉइंट के, समझना। Assess the proposal from the lessor's point of view, examining whether leasing the machine is financial viable. Cost of capital याद रखना, बोला है कि 14% लेना है। ओके सर, ठीक है, अब हम लोग तैयार हो गए। हाँ जी तैयार हो। अब मेरी बात बिल्कुल ध्यान से समझना, ये अच्छा, अच्छा पॉइंट है। अब किसके एंगल से पूछ रहा? अब पूछ रहा लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। सर लेसर मतलब, मतलब ऐसे लोग जो मशीन खरीदते हैं और लीज पर दे देते हैं। सर मशीन खरीदोगे तो पैसा जाएगा, सर लीज पर देंगे तो पैसा आएगा। तो अगर मैंने कहा कैश इनफ्लो मेरे लिए क्या होगा? लीज रेंटल, और मशीन लीज रेंट आएगा, लीज रेंट आएगा और पैसा मशीन खरीद रहे हो तो पैसा जाएगा, तो उसमें कैश फ्लो आफ्टर टैक्स निकाल सकता हूँ सीधा सीधा। वही उसने भी किया है। लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से चेक करते हैं किस तरह से काम हुआ। सबसे पहले उन्होंने कहा चलो हम क्या निकालें, लेसर्स का cash flow. First lease rent 12 lakh 12 lakh 12 lakh हर साल आएगा, यस। डेप्रिसिएशन 10 लाख 7.5 लाख। सर ये कैसे निकलेगा डेप्रिसिएशन, मैं पहले भी बता चुका हूं, मैं फिर से बता रहा हूं। फिर से 40 लाख इंटू कितना परसेंट, 25%, तो आया 10 लाख, ये 10 लाख आ गया। फिर माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे तो कितना आ गया, 7.5 लाख। फिर माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे तो कितना आ गया, five sixty two five hundred. Minus twenty five percent करोगे तो ये, सर ये क्या चक्कर है भाई, यहाँ डेप्रिसिएशन क्यों नहीं लिया? कोई फर्क नहीं पड़ता, लो चाहे ना लो, आंसर उतना ही आएगा। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ बेटे मैं समझा दूंगा आपको, मैं बाद में समझा दूंगा, पहले ये कर लेता। फिर क्या किया, अर्निंग बिफोर टैक्स आया, फिर क्या माइनस किया, टैक्स, टैक्स माइनस नहीं किया, टैक्स कैलकुलेट कर लिया। अब सी एफ ए टी कैसे निकालेंगे, ये 1 ले लिया और टैक्स को 2 ले लिया, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया 1 माइनस टू। अच्छा 12 लाख माइनस सत्तर हजार, 12 लाख माइनस सत्तर हजार, सीधा सी एफ ए टी निकाल सकते हो, ये आ गया, ये टेन से वन माइनस टू, बारह लाख माइनस सत्तर हज़ार, तो कितना आ गया हमारा ग्यारह लाख तीस हज़ार, बारह लाख माइनस तीस, तो ये आ गया सीधा सीधा। डिस्काउंटिंग रेट आपको कौन सा परसेंट लेना, फोर्टीन परसेंट लेना है, तो ये आ गया आपका present value of cash inflows, ये आ गया present value of lease rent. और यहाँ क्या निकाला, present value of salvage value. बस ये मैं किसी और एंगल से समझा सकता हूँ आपको, समझने की कोशिश करना। कितना है, चार लाख पंद्रह हज़ार दो सौ plus eight four five eight one, तो ये टोटल कितना आ गया four nine nine seven eight one. ठीक है, अब, अब, अब मेरी बात समझो सर, बस एक सिंपल सी बात, बात क्वेश्चन खत्म। अधिकतर बच्चों का ये डाउट आया है कि सर पहली बात क्या पांचवें साल का डेप्रिसिएशन माइनस नहीं करना चाहिए? अगर मैं ब्लॉक ऑफ एसेट वाले कॉन्सेप्ट पे जाऊं तो बिल्कुल सही नहीं करना चाहिए, पर फिर भी कर भी लेते तो क्या हो जाता। चलो देखते हैं। मान लो हम यहाँ डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं, मैं वो वाला कैलकुलेशन दिखा दूं आपको, ये पांचवें साल का प्रॉब्लम है। हाँ सर, अगर हम डेप्रिसिएशन माइनस करते बारह लाख माइनस डेप्रिसिएशन देख लेते हैं, चार लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट, ये आ जाता है depreciation three one six four zero six. तो ये आ जाता प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ये आ गया eight eight three five nine four, tax कितना परसेंट है थर्टी फाइव परसेंट, तो ये आ गया three zero nine two five eight, सीधा आ जाता सी एफ ए टी, ये वन ले लेते हैं और टैक्स को ले लेते हैं टू, तो ये आ जाता eight nine zero seven four two. ठीक, और इसको मल्टीप्लाई किससे कर देते हैं zero point five one nine into point five one nine, तो ये आ जाता four six two two nine five. Sir इस पे क्या इफेक्ट पड़ता? इस पे इफेक्ट ये पड़ता कि हम ये वाला ना लेकर हम ये वाला लेते हैं, बिल्कुल। तो चेक करते क्या इफेक्ट पड़ता, ध्यान से समझना। Three four zero six zero seven six minus four zero four eight two zero plus four six two two nine five, तो ये आता हमारा three four six three five five one.
अब बात करते हैं सैल्वेज की। अब सैल्वेज को बिल्कुल ध्यान से समझना, सैल्वेज को मैं कैसे करने वाला हूं। सैल्वेज में तो हम वही करते हैं, एक तो क्या ले लेते हैं हम सेल्स कंसिडरेशन, कितने रुपए की मशीन बिकेगी, 8 लाख, और क्या आता कैपिटल गेन, वो कैसे आता, अभी किया है 8 लाख माइनस बुक वैल्यू देख लूं, 40 लाख माइनस 25%, एक साल माइनस 25%, दो साल माइनस 25%, तीन साल माइनस 25%, चार साल माइनस 25%, पाँच साल। तो ये आ गया 949219, और टैक्स सेविंग कितना परसेंट, 35%। तो ये आ गया 52226, टोटल कर लेते हैं। तो ये आ गया 852226 इंटू फैक्टर देख लेते हैं 0.519। तो मेरे हिसाब से सैल्वेज वैल्यू आ रहा है 442306 ले लूँ, 442306। अगर मैं ये वाली सैल्वेज वैल्यू ना लेकर अपनी वाली लेता हूँ 442306, तो चेक करते हैं आंसर कितना आ रहा है, प्लस 3463551, तो आंसर आ गया 3905857। क्या आंसर उतना ही आएगा? हाँ बेटे, मैं वही तो आपसे कहने की कोशिश कर रहा हूं। अगर क्योंकि वो यहां फिर जब सुनो, अगर वो यहां डेप्रिसिएशन नहीं ले रहा है तो उस चक्कर में यहां बुक वैल्यू कुछ और ले रहा है, अगर बुक वैल्यू कुछ और ले रहा है तो यहां कुछ और आ जाएगा, बुक वैल्यू जो ले रहा है वो ज्यादा लेगा, उसका इफेक्ट यहां पड़ जाएगा। अल्टीमेटली आप पांचवें साल का डेप्रिसिएशन ले लो, जैसा सैल्वेज निकालना है निकालो, कोई गलत नहीं है, आंसर आ जाएगा आपका। और कॉस्ट ऑफ मशीन कितना है, 40 लाख, तो क्या एनपीवी नेगेटिव आ गया? यस। तो क्या लेसर को खरीद के क्या लीज पर देना चाहिए? मत करो भाई, बिजनेस लॉस ही लॉस। तो ये था क्वेश्चन नंबर 2 जो आपने किया। अच्छा क्वेश्चन था, बड़ा क्वेश्चन है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3, और क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो है डिविडेंड्स। और डिविडेंड तो बड़ा इजी चैप्टर है भाई, डिविडेंड में तो दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए। क्या है डिविडेंड देखते हैं। X limited is a shoe manufacturing company, it is all equity finance and paid up capital कितना है, 10 लाख। X Limited has hired Swastika consultant to analyze the future earning and report of Swastika consultant state as follows. क्या बोल रहा ठीक से सुनना, वो बोल रहा अर्निंग और जो डिविडेंड है वो ग्रो कितने परसेंट से हो गए, 25%। अर्निंग और डिविडेंड दोनों 25% से ग्रो हो गए for next 2 years, next 2 years.
Earning are likely to grow at the rate of 10% from third year, मतलब पहले साल 25% से ग्रो होगा और उसके बाद परपेचुअल कितने परसेंट से, 10% से ग्रो होगा। Further if there is reduction in earning, बोले अर्निंग अगर कम होता है, अर्निंग ग्रोथ, तो डिविडेंड पे आउट रेशियो बढ़ा के हम कितना परसेंट कर देंगे, 50%। और आपको कुछ साल के ईपीएस दिया हुआ है, नेट डिविडेंड दिया और शेयर का प्राइस दिया हुआ। आप यहां हो 2014 में, you may assume that tax rate 30% not expected to change in future and post tax cost of capital कितना 15%। Using the dividend valuation model expected market price निकालना और प्राइस अर्निंग रेशियो निकालना। अब मार्केट प्राइस निकालते हैं कैसे होगा। मार्केट प्राइस पी जीरो निकालने का फॉर्मूला हम अच्छे से जानते हैं, D one divided by K E minus G, कोई प्रॉब्लम होना ही नहीं चाहिए। अच्छा, बाकी ये कहानी किससे, ये लिखना लिख देना। अब सुनो, आप कहाँ खड़े हो आज, 2010 में कि 2014 में? 2014, 2014 में, 2014 में चेक करो ईपीएस कितना है, नौ रुपये साठ पैसे, और कितने परसेंट से ग्रो होने वाला है पहले दो साल, 25% से, तो बढ़ाओ 25% से, नौ रुपये साठ पैसे को 25% से बढ़ा दीजिए, 9.6 प्लस 25%, बारह रुपये, ठीक है जी, यस सर, बारह रुपये हो गया। अब उसको फिर 25% से बढ़ाओ, प्लस 25%, पंद्रह रुपये, और अब 25 से नहीं बढ़ेगा, अब किससे, प्लस 10%, तो 16.5, ठीक। Dividend pay out ratio, dividend शुरू में अर्निंग और डिविडेंड दोनों 25 से बढ़ा, तो डिविडेंड बोलो यहाँ कितना है, तीन रुपए, 3.84, इसको बढ़ाइए 25 से, 25% तो 4.8 आ गया, प्लस 25%, 4.8 प्लस 25%, तो ये आ गया 6। अब 25% से मत बढ़ाना और 10% से भी मत बढ़ाना, बोला है कि जितना अर्निंग होगा भाई उसका हम 50% डिविडेंड देंगे। तो यहां आपको सुनो, यहां गलती हो जाती है, इसको 25-25 से बढ़ाया, 25% 25% 10%, इसको 25% 25%, हम लोग इसको भी 10% से बढ़ा देते, वो गलती हो जाती है, क्योंकि साफ साफ लिखा है कि डिविडेंड कितना परसेंट देना हमको, 50%। तो सोलह रुपये पचास पैसे का 50% किया, 8.25 आया। तो बताओ पहले साल डिविडेंड कितना मिलेगा, 4.8, उसके बाद डिविडेंड कितना मिलेगा, 6, मल्टी डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल है, ओके सर। फिर कितना मिलेगा, 8.25, उसका हम फैक्टर 15% डिस्काउंटिंग रेट है, तो ये आ गया प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। ये कहां तक का निकाला आपने, पहले साल का डिविडेंड, दूसरे साल का डिविडेंड, तीसरे साल का डिविडेंड। उसके बाद, उसके बाद बोल रहा है जो ग्रोथ रेट रहेगा वो कितने परसेंट से रहेगा, 10% से रहेगा परपेचुअल। तो अब हमने आफ्टर 2017 हमने क्या किया, 8.25, 8.25 दिख रहा है, उसको 10% से बढ़ाया तो ये डी वन आ गया।
It means जो आप वैल्यू जो निकाल रहे हो वो कहाँ के निकालना है समझ रहे हैं। ये पहला साल, ये दूसरा साल, ये तीसरा साल और चौथे साल से परपेचुअल है, तो आप वैल्यू यहाँ के निकालना। It means आप क्या निकालने की कोशिश कर रहे हो, पी थ्री। और पी थ्री का फॉर्मूला क्या होगा, पी थ्री का फॉर्मूला, पी थ्री का फॉर्मूला होगा D four K E minus G. तो ये क्या निकला था सर, ये आठ रुपये पच्चीस पैसे क्या है बेटे, ये डी थ्री हो गया, ठीक है। तो उसको 110% से बढ़ाया तो D four K E minus G, तो ये आ गया, पर ये आया यहाँ की वैल्यू 181.50। बेसिक चीज़ें ये सब पता होगा आपको, वो तो क्या है मैं यहाँ थोड़ा सा समझा रहा हूँ। और फिर क्या करना आपको, इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालना, मतलब यहाँ निकालना, यहाँ खींचना पड़ेगा इसको। तो डिवाइडेड बाय कौन से साल का फैक्टर, थर्ड ईयर का फैक्टर से मल्टीप्लाई कर लिया होगा 15% के हिसाब से, तो ये आ गया प्रेजेंट वैल्यू। और ये तो पहले से है ही है, और दोनों को मिला दिया तो this is expected price of share. कुछ नहीं है, एक्सपेक्टेड प्राइस ऑफ शेयर क्या है, जो फ्यूचर में डिविडेंड मिलेगा उसका कौन सा वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू। फिर क्या मांगा, प्राइस अर्निंग रेशियो। ये प्राइस कब का निकला है सर, ये प्राइस यहां का निकला, यहां का, यहां का मतलब आज का, और आज का मार्केट प्राइस कितना है, 93। अब प्राइस अर्निंग रेशियो का फॉर्मूला मालूम है आपको, MPS divided by EPS. MPS ये वाला लेना, ईपीएस ये वाला लेना, मतलब एमपीएस, सॉरी एमपीएस तो आपने निकाला है ना सर, और ईपीएस कौन सा वाला लेना पड़ेगा, नौ रुपए साठ पैसे। तो प्राइस अर्निंग रेशियो निकलेगा 133.57 डिवाइडेड बाय 9.60। आंसर आ गया कितना, टाइम रुपीज में कभी भी टाइम रेशियो ये नहीं निकलता, गलत बात है, ये टाइम से निकलेगा प्राइस अर्निंग रेशियो, ठीक है, गलती से रुपीज छपा हुआ है। तो ये क्वेश्चन था डिविडेंड का, क्वेश्चन नंबर 3। आगे चले, यस, आगे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। अच्छा क्वेश्चन है, फ्यूचर का क्वेश्चन है, और वो है <clears throat> आपके हेजिंग का क्वेश्चन, जिसमें आप शेयर में तो पैसा लगाते हो ओके, पर उसको हैश करने के लिए फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में भी पैसा लगा सकते हो। यहां भी है, अच्छा क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है सर, इसको समझाने में टाइम लगेगा कि यस, पर सुनो बच्चों, इसका वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है यूट्यूब में, जिसमें मैंने डिटेल में कॉन्सेप्ट समझाया है, तो हम यहाँ क्यों टाइम खराब करें। मैं आपको 2 मिनट में या 1 मिनट में तो ये समझा नहीं सकता, एक्चुअल कॉन्सेप्चुअल है ये क्वेश्चन। तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाइए, क्वेश्चन नंबर लिखा और उसके नीचे मैंने आपको लिंक दे रखा है, सीधा जाना, क्वेश्चन नंबर लिखा होगा, उसके नीचे लिंक लिखा होगा, फटाफट से क्लिक करना और पूरा सॉल्यूशन देखना। प्लीज़ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज़ इसको कर लेना। मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन पूछने की उम्मीद ज़्यादा है, ठीक है सर। आप थोड़ा सा समझा दोगे? बिल्कुल मैं ही समझा रहा हूँ, बस डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लोगे। अगला क्वेश्चन चल रहे हैं और क्वेश्चन नंबर 5 पे चलते हैं। ठीक है sir, question number 5, question number 5 भी मैं नहीं समझाऊंगा। क्यों सर? क्योंकि न्यू आरटीपी, जो न्यू सिलेबस का आरटीपी है, सेम क्वेश्चन डला हुआ है बीएसएम वाला।
तो सर न्यू सिलेबस का भी आरटीपी देखना पड़ेगा। हाँ जी सर, ओल्ड सिलेबस वालों को तो न्यू सिलेबस का आरटीपी देखना है, और उस आरटीपी में मैंने बीएसएम डिस्कस किया हुआ है ब्लैक्स। तो सर यहां से भी आगे चले, यस आगे चलते हैं। और सर ये क्वेश्चन क्या है? ये क्वेश्चन भी न्यू सिलेबस की आरटीपी में ये भी डला हुआ है, तो प्लीज आप न्यू सिलेबस की आरटीपी जो इससे पहले वाला वीडियो है मेरा उसे चेक करोगे, उसमें कवर हो जाएगा। इस पर मैं टाइम नहीं खराब करूंगा आपका। और आगे चल रहा है सर ये क्या है? ये आपका बॉन्ड रिफंडिंग का क्वेश्चन है, famous question bond refunding. Sir समझाओगे? हाँ बेटे, ना जाने कितनी बार समझाया हूं। बॉन्ड रिफंडिंग का अच्छा क्वेश्चन है और सेम क्वेश्चन मेरा ऑलरेडी चैनल में डला हुआ है, अपलोडेड है। तो डिस्क्रिप्शन में जाओगे, क्वेश्चन नंबर कौन सा लिखोगे, क्वेश्चन नंबर सेवन देखोगे और जैसे ही क्लिक करोगे तो यही क्वेश्चन आपके सामने आ जाएगा, पूरा डिटेल में समझाया गया है। तो क्या इस पे भी हमको टाइम खराब करना चाहिए? नहीं, ये भी आप वहां जाके देखोगे। ओके सर ठीक है, ये भी काम हो गया। अब हम लोग आगे चल रहे हैं। हाँ, ये क्वेश्चन मैंने अभी तक अपने चैनल में अपलोड नहीं किया है, क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट हमको समझना पड़ेगा कि है क्या चीज। तैयार हो? हाँ सर ठीक है। पढ़ते क्वेश्चन क्या लिखा हुआ लिखा, following financial data are available for P Q R limited for the year 2008। कुछ इंफॉर्मेशन दिया है। सबसे पहली बात करूं, एट परसेंट डिबेंचर लिखा हुआ है, एट परसेंट डिबेंचर कितने के? एक सौ पच्चीस लाख, ठीक है। टेन परसेंट बॉन्ड्स 2007, और ये क्या चल रहा है जी? 2008। टेन परसेंट का मतलब सर, टेन परसेंट का मतलब तो जानते हैं इंटरेस्ट, बिल्कुल। कितने पे इंटरेस्ट? पचास लाख, पचास लाख का। कितना परसेंट? Ten percent. गुड। ये बताओ कितने मंथ्स का? सर पूरे साल भर का। क्यों साल भर का बेटे? 2007 में बॉन्ड इश्यू हुए, एक तारीख को हुए कि थर्टी फर्स्ट मार्च को हुए कि कब हुए नहीं मालूम सर। तो फिर आप पूरे साल भर का इंटरेस्ट नहीं, काश वो इंटरेस्ट का अमाउंट दे दे मुझे इफेक्टिव, तो मेरा टेंशन ही खत्म हो जाएगा। ओके, तो टोटल डेट हमारे पास कितने के? सर टोटल डेट है हमारे पास 175 लाख के। शेयर कैपिटल सौ रुपए है, रिजर्व एंड सरप्लस है, तो सौ रुपए का शेयर, सौ लाख का share capital, reserve and surplus है तीन सौ लाख का। टोटल एसेट कितने का है? छह सौ लाख का। Total asset turnover ratio one point one, total asset turnover ratio फाइनल लेवल पे टर्नओवर रेशियो में तो कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए, पर होता है ना कभी-कभी हम भूल जाते हैं, ऐसा भी देखा है मैंने। तो बचपन याद करो, ट्वेल्थ रटवाया गया था। क्या रटवाया गया था? जितने भी टर्नओवर रेशियो है हमें यह रटवाया गया था कि बेस ऊपर जो लिखना है वो टर्नओवर लिखना है। सर समझाओ समझाओ समझाओ। Suppose stock turnover ratio, formula बोलो, turnover divided by stock. Total asset turnover ratio, sir turnover divided by total asset, good. Debtor turnover ratio, sir turnover divided by debtors. Working capital turnover ratio, turnover divided by working capital. Sir concept तो समझाओ, अभी उतना टाइम नहीं है कॉन्सेप्ट्स का, तो ठीक है sir, turnover divided by total asset, ये total asset turnover ratio. Effective interest rate आठ परसेंट, सर ये क्या चक्कर है? बड़ा सिंपल है, डेट है एक सौ पचहत्तर लाख का और ये नहीं मालूम कि भैया इंटरेस्ट कितने मंथ का लगना, उसने निकाल कर दे दिया इफेक्टिव आठ परसेंट, मतलब एक सौ पचहत्तर लाख का सीधा आठ परसेंट निकाल लेना, काम खत्म, दोनों का मिलाकर, ठीक है। टैक्स का रेट है चालीस परसेंट, ऑपरेटिंग मार्जिन कितना दिया है दस परसेंट, ऑपरेटिंग मार्जिन मतलब प्रॉफिट, तो बताओ एक्सपेंसेस कितने परसेंट हुए होंगे? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस नब्बे परसेंट एक्सपेंसेस, तभी तो दस परसेंट प्रॉफिट बचा। डिविडेंड पे आउट रेशियो मतलब जितना कमाओगे sixteen point six seven percent dividend देना पड़ेगा। करंट मार्केट प्राइस दिया, रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न दिया, ठीक है। सर मांग क्या रहे हो ये तो बताओ, चार चीजें मांगा है, ये क्वेश्चन पिछले अटेम्प्ट में आया है। क्या मांगा है? एक तो बोले इनकम स्टेटमेंट बनाइए, हमने कहा चलो जी इनकम स्टेटमेंट बनाते। इनकम स्टेटमेंट स्टार्ट कहाँ से होगा? सेल्स से। और सेल्स कैसे पता लगेगा? आपको दिया है टोटल एसेट टर्नओवर रेशियो, और total asset turnover ratio formula मैंने क्या बताया, turnover divided by total asset. ये कितना दिया है total one is to one point one. Turnover हमको दिया हुआ है कि वही निकालना है, और टोटल एसेट हमको मालूम है छह सौ, तो टोटल एसेट टर्नओवर रेशियो तो निकल जाएगा। कितना निकल गया? छह सौ साठ लाख। ठीक है सर, टर्नओवर तो पता लग गया। इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट दिया आठ परसेंट, तो सीधा एक सौ पचहत्तर लाख का डेट है और उसका आठ परसेंट मतलब चौदह लाख का आपका इंटरेस्ट हो गया, फोर्टीन लैक्स का। और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस दिया दस परसेंट, मतलब ऑपरेटिंग मार्जिन दिया है दस परसेंट, तो एक्सपेंसेस कितना हो जाएगा नाइन्टी परसेंट। इसके अलावा डिविडेंड पे आउट रेशियो है और ये है। तो अब फटाफट से हम लोग इनकम स्टेटमेंट बना लेते हैं। सेल्स मालूम है टर्नओवर छह सौ साठ लाख, एक्सपेंसेस मालूम है फाइव नाइन्टी, ईबीआईटी आ गया, माइनस क्या किया इंटरेस्ट, तो ईबीटी आ गया, माइनस करोगे टैक्स तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया। और डिविडेंड कितना दे रहे हो sixteen point six पर सिक्स सेवन परसेंट, तो रिटर्न अर्निंग कितना आ गया twenty six lakh. This is income statement, point number one हो गया, कुछ भी नहीं था पॉइंट नंबर वन में। ग्रोथ रेट, अच्छा सर ग्रोथ रेट का फॉर्मूला बताएं क्या? Yes sir, B into R.
ग्रोथ रेट का फॉर्मूला होता है बी इंटू आर। बी का मतलब क्या होता है? बी का मतलब होता है रिटेंशन रेशियो, कितना रिटर्न कर रहे हो। 16.67% आप डिविडेंड दे रहे हो तो रिटर्न कितना कर रहे हो जरा देखें, 100 माइनस 16.67 मतलब आप 83.33% रिटर्न कर रहे हो, मतलब 0.8333 ये हो गया रिटर्न, रिटेंशन रेशियो। गलत हो गया क्या? हाँ सही है। अब किस चीज की जरूरत पड़ेगी? अब हमको चाहिए ग्रोथ रेट। रिटेंशन रेशियो तो मिल गया हमको बी इंटू आर। अब हमको चाहिए growth rate, R, return on equity. Return on equity कैसे निकालोगे? चेक करो बेटे आप कितना कमा रहे हो। सर हम इतना कमा रहे हैं 31.20 इतना कमा रहे हैं इक्विटी पर, और इक्विटी है कितने का? ये है इक्विटी किस किस को मिलकर बनता है? ये दोनों को मिलकर इक्विटी बनता है, शेयर कैपिटल और रिजर्व, मतलब 400। इसका मतलब है सर ये बात है कि हम 400 लाख पर कितना प्रॉफिट कमा रहा है? 31.2, तो आर कितना है? 7.8, मतलब 0.078। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या ग्रोथ रेट आ जाएगा? यस, कितना आ गया? 6.5%। अल्टरनेटिव दे रखा, अल्टरनेटिव में मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, आप ऐसे कर लेना, 6.5% आ गया, ठीक है। तो बी इंटू are से हमारा क्या निकल गया? ग्रोथ रेट निकल गया। अब क्या मांगा उसके बाद? क्या मांगा उसके बाद? मांगा आपसे fair price, fair price of share. Fair price का मतलब पी जीरो, और पी जीरो तो हमको मालूम है D zero one plus G, मतलब D one divided by K E minus G. Sir ये तो डिविडेंड है पाँच रुपए बीस पैसे, पर ये अभी का है, इसमें ग्रोथ जोड़ना पड़ेगा। इट मीन्स फॉर्मूले पे आ जाओ सीधा सीधा, ये निकला 5.2 लैक्स डिविडेंड है, टोटल नंबर ऑफ शेयर कितने हैं? 10 लाख, तो ये आ गया डिविडेंड। और फिर इसमें हमको क्या जोड़ना पड़ेगा? ग्रोथ और के ई माइनस जी, तो ये आ गया आपका फाइनल आंसर पी जीरो, ठीक है। और शेयर का एक्चुअल में प्राइस है, सुनो ये शेयर का प्राइस आया कितना आया? 6.51, और मार्केट में शेयर का प्राइस कितना चल रहा है? 14। बताओ शेयर खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए? इसका मतलब मैं जो शेयर खरीदूंगा और मुझे जो भी डिविडेंड मिलेगा फ्यूचर में उसका प्रेजेंट वैल्यू कितना? 6.51। इसका मतलब शेयर खरीदने से मैं 6.51 ही कमा पाऊंगा, और जबकि वो 14 रुपए में बिक रहा। सोच के देखना, अगर मैं इसको खरीदूं, ये मार्केट में कितने का बिक रहा है? 14 रुपए, 14। अगर मैं इसको खरीदूं तो इससे कितना कमा पाऊंगा? छह रुपए इक्यावन पैसे। खरीदूं कि नहीं? मत खरीदो, महंगा है भाई, ओवर प्राइस्ड, खरीदने की जरूरत नहीं है। वही चीज यहां समझा है, since the current market price of share is 14 and share is overvalue, महंगा है, hence investor should not invest in the company.
तो ये क्वेश्चन था सिक्योरिटी एनालिसिस का क्वेश्चन था, ठीक है। ओके सर, अगले क्वेश्चन पे चले। यस, अगला क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी इस क्वेश्चन में। देखते हैं क्या बोल रहा है, एक बार रीड करोगे क्वेश्चन। हम्म, चलो जी देखते हैं। लिखा हुआ है consider the following information on two stocks. दो स्टॉक है, दो स्टॉक है ए और बी, और आपको 2016 और 2017 दो साल का रिटर्न दिया हुआ है yearly. You are required to determine the expected return on a portfolio containing A and B in the proportion of 40% and 60%. Expected return निकालना है। ए में कितना परसेंट लगा रहे हो 40%, बी में कितना लगा रहे हो 60%। एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे पहले आपको इसका मीन निकालना पड़ेगा और इस, इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न इंडिविजुअल स्टॉक का निकालना पड़ेगा, फिर पोर्टफोलियो का निकलेगा। तो पहले 10 और 16 डिवाइडेड बाय 2 कर लो, 13% एवरेज डिवाइडेड बाय 2, ईयर दो ही है ना, ऐसी 12 और 18 डिवाइडेड बाय 2, तो बताओ इसका कितना रिटर्न आया 13%, इसका कितना आया 15%, और इसमें कितना पैसा लगाना है 40%, 0.4 से मल्टीप्लाई कर देना वेट, और इसमें कितना आ जाएगा 0.6, तो ये आ गया 14.2%। पहला वाला पॉइंट में कुछ दम ही नहीं था, ये तो कोई भी निकाल लेता। एच डी निकालना, H D, H D of each of two stock, each, each दोनों का। तो पहले x माइनस एक्स बार, तो इसने अलग अलग कर रखा, हम एक साथ भी कर सकते हैं। x का मतलब क्या होगा 10, 10 माइनस 13 इंटू प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.5, और इसको क्या कर लिया, इसका प्रोबेबिलिटी बोल दो या डिवाइडेड बाय 2 कर लो, बात एक ही। ऐसे इसका कर लिया 16 माइनस 13, 16 माइनस 13 डिवाइडेड बाय 2 स्क्वायर किया, और फिर इसको स्क्वायर रूट करोगे तो ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन, ये हमको निकालना आता 33%। ऐसे ही किसका निकाला होगा, इसका भी 3%। इसके अलावा क्या मांगा, कोवेरियंस मांगा। कोवेरियंस, कोवेरियंस का फॉर्मूला पता है, x minus x bar y minus y bar into probability. This is x, कहाँ गया भाई, x minus x minus x bar, reading ले लेता हूँ, ये मेरा x माइनस एक्स बार और ये है y minus y bar, x minus x bar y minus y bar into probability, x minus x bar y into probability, तो ये आ गया कोवेरियंस कितना 9%। इसके अलावा और क्या मांगा, कोरिलेशन। कोरिलेशन का फॉर्मूला तो हमको आता है, लॉजिक नहीं समझा रहा हूं मैं, फिर से बोल रहा हूं कोरिलेशन कैसे डिराइव हुआ, नहीं है टाइम। तो कोवेरियंस कोरिलेशन का फॉर्मूला है हमारे पास, covariance A V divided by दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन। तो this is perfect positive correlation, perfect positive correlation, ठीक है। उसके बाद बोला रिस्क निकालना, स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो, अब वैसे तो आप ऐसे भी निकाल सकते हो, standard deviation of portfolio is equal to standard deviation of A into weight of A plus standard deviation of B into weight of B. ये फॉर्मूला सर ये वाला लगेगा ना बेटे, ये वाला लग सकता है, लगता ही है वैसे तो ये वाला, लेकिन अगर परफेक्ट पॉजिटिव हो तो शॉर्टकट मार सकते हो। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ए कितना है, three into point four plus three into point six. Answer check कर लेना कितना आ रहा है, आंसर तो थ्री परसेंट ही आएगा यार, कॉमन सेंस, आंसर थ्री परसेंट आएगा। चाहो तो ऐसे कर लो, चाहो तो ऐसे कर लो, आंसर बात एक ही। तो सबसे सिंपल क्वेश्चन पोर्टफोलियो का, ऐसे सिंपल तो क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। ये सब रिक्वायरमेंट था जो हमको करना था, ठीक है। तो अभी जो है, अभी आपको मैंने टोटल कितने क्वेश्चन करवाए हैं, नाइन क्वेश्चंस करवाए हैं। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टोटल मिलाकर नाइनटीन क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन नंबर दस टेन से आगे अगले वीडियो में, अभी तक कहां तक क्वेश्चन किया है, नाइन तक। अगले वीडियो में आरटीपी के बचे हुए क्वेश्चन कर लेंगे, एक साथ सब कुछ पॉसिबल नहीं, ठीक है। Okay, thank you.